तो श्रीलंका के खिलाफ खेले गए मुकाबले में जो कि कोलकाता में खेला गया दूसरा एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच, वहां पर टीम इंडिया ने चार विकेट से जीत दर्ज की और सीरीज भी हम जीतने में सफल हो गए। और इसी के साथ ही रोहित शर्मा का बड़ा बयान भी आया है सीरीज जीत के साथ ही। लेकिन आपको बता दें, जब मात्र 216 रन हम चेस कर रहे थे, अचानक ही हमारी जो बल्लेबाजी है वो कोलैप्स होते हुए नजर आई। ना तो रोहित शर्मा के बल्ले से रन आया, ना ही virat kohli के बल्ले से रन आया, ना तो शुभमन गिल के लिए आज जो मैच है you know वहां पर कुछ बेहतर कर पाए और ना ही आपके श्रेयस अय्यर ने उस तरीके से इंपैक्ट डाला। kl rahul एंड hardik pandya के बीच में अच्छी साझेदारी हुई जिसकी वजह से आप मैच जीते। और इसी को लेकर एक बड़ा बयान जो है वो रोहित शर्मा ने दिया। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि इस तरीके के मैचेस जहां पर कि अंडर प्रेशर रन बनाने होते हैं, आप उन मैचेस में बहुत कुछ सीखते हो। और kl rahul के बारे में उन्होंने कहा कि नंबर पांच पर kl rahul बल्लेबाजी करते हैं, कई समय मतलब कई दिनों से यानी लंबे समय से kl rahul इस पोजीशन पर बल्लेबाजी कर रहे हैं और ऐसे में उनको पता है कि आपको किस तरीके से मैच में टीम इंडिया को जीत दिलानी है, किस तरीके से अपनी इनिंग को बिल्ड करनी है। और अच्छा लगा जिस तरीके से kl rahul ने मैच में जीत दिलाई है। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि kl rahul नंबर पांच पर जब बल्लेबाजी करते हैं तो वो हमें भी एक फ्रीडम मिलता है टॉप ऑर्डर के बल्लेबाजों को कि आप भी फ्रीली जाकर बल्लेबाजी करते हैं। यानी कि एक तरीके से इशारा उन्होंने दिया कि kl rahul हमारे लिए नंबर पांच पर बहुत क्रूशियल बल्लेबाज हैं और हो सकता है कि फ्यूचर में इन्हीं के साथ में कप्तान जो है वो कंटिन्यू करते हुए नजर आएंगे। और इसीलिए SPORTS TALK पर बार बार मैं कह रहा हूं कि जब आपने अपने kl rahul को नंबर पांच पर खिलाया तो अब कभी भी ऐसा मौका नहीं आना चाहिए जहां पर कि अचानक ही kl rahul ओपन करते हुए नजर आए और पता चले कि फिर sky को आप खिलाने लग गए। क्योंकि एक बार अगर आपने sky को टीम से बाहर किया और इसलिए बाहर किया क्योंकि आपको लगता है कि kl rahul ज्यादा बड़े मैच विनर हैं, तो थोड़ा सा इनको रन जरूर देखना चाहिए, देना चाहिए और देखना चाहिए कि कितने मैचेस में आपको kl rahul मुकाबले में जीत दिलाते हैं। लेकिन बड़ा बयान रोहित शर्मा का कॉन्फिडेंट नजर आए। साफ तौर पर उन्होंने कहा कि जब अंडर प्रेशर आपकी टीम मैच जीतती है तो बहुत कुछ सीखने को मिलता है। एंड आई होप कि kl rahul, hardik pandya, इसके अलावा गेंदबाज कुलदीप यादव एज वेल एज आपके लिए सिराज ने कमाल की गेंदबाजी की है। सीरीज हम जरूर जीते हैं लेकिन आगे भी चुनौती काफी टाइट है एंड होपफुली टीम इंडिया इसी तरीके से हर चुनौती पर जीत दर्ज करे एंड वर्ल्ड कप की तैयारी बिल्कुल सही डायरेक्शन में करे। आपको कैसी लगी वीडियो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अगर आपने SUBSCRIBE नहीं किया तो वो भी जरूर कर लीजिएगा।